जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चैत्र नवरात्रों में बनने वाले 110 वर्षों के बाद महासंयोग के बारे में। साल 2023 में यानी 22 मार्च को चैत्र नवरात्रों का आरंभ हो रहा है। पंचांग के अनुसार चैत्र नवरात्रों के आरंभ के साथ हिंदू नववर्ष का भी प्रारंभ हो जाएगा और ज्योतिष के अनुसार इस बार नवरात्रों पर विशेष संयोग बनने जा रहा है। इस दौरान पंचक में माता रानी धरती पर पधारेंगी, लेकिन आदिशक्ति जगदम्बा की पूजा में पंचक का असर नहीं होता है। इस साल चैत्र नवरात्रों के पहले दिन दो बेहद शुभ संयोग, ब्रह्म योग और शुक्ल योग का संयोग बनने जा रहा है, जिससे माता की पूजा करने पर भक्तों को दोगुना फल की प्राप्ति होगी और इस साल देवी पूरे नौ दिन तक धरती पर भक्तों के बीच रहेंगी। चैत्र नवरात्रों की शुरुआत 22 मार्च से हो रही है, जो कि 30 मार्च को रामनवमी के दिन इनका समापन होगा। और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस बार चैत्र नवरात्रे पूरे नौ दिन के मनाए जाएँगे। चैत्र शुक्ल प्रतिपदा तिथि 21 मार्च रात ग्यारह बजकर चार मिनट से शुरू होगी। तो ऐसे में उदय तिथि के अनुसार 22 मार्च को ही कलश स्थापना की जाएगी और कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त सुबह छह बजकर उनतीस मिनट से लेकर सात बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। नवरात्रों पर प्रतिपदा तिथि पर कलश स्थापना के साथ नौ दिनों तक देवी आराधना का महापर्व शुरू हो जाएगा। इस बार माता का आगमन नौका पर होगा और प्रस्थान डोली पर होगा। और नवरात्रों में तीन सर्वार्थ सिद्धि योग, तीन रवि योग, दो अमृत सिद्धि योग और गुरु पुष्य योग का संयोग बनेगा। सर्वार्थ सिद्धि योग 23, 27 और 30 मार्च को होंगे। अमृत सिद्धि योग 27 और 30 मार्च को होंगे। रवि योग 24, 26 और 29 मार्च को लगेगा। और नवरात्र के अंतिम दिन रामनवमी पर गुरु पुष्य योग का महासंयोग बनेगा। तो ऐसे में नवरात्रों में माता का आगमन नौका पर होगा, जिससे सुख समृद्धि का कारक माना जाता है और पूरे दिन नौ दिनों तक माता के अलग अलग स्वरूपों की पूजा की जाएगी। तो इस साल नवरात्रों पर बनने वाला महासंयोग कुछ राशियों के लिए चमत्कार साबित होगा।
और इस वर्ष के राजा बुध होंगे और शुक्र ग्रह रहेंगे, जिसके कारण जातकों को शिक्षा के क्षेत्र में विशेष फल की प्राप्ति होगी। साथ ही इस दौरान देवगुरु बृहस्पति अपनी मीन राशि में विराजमान होंगे और कर्म फलदाता शनिदेव भी अपनी राशि कुंभ में विराजमान होंगे। इन दो ग्रहों का अपनी राशि में विराजमान होना कुछ लोगों की किस्मत को जगमा, जगाने का कार्य करेगा और साथ ही माँ दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त होगा। जाने उन तीन राशियों के बारे में जिन्हें माता रानी मालामाल करने वाली हैं। तो पहली राशि है वृषभ राशि। ग्रहों का महासंयोग वृषभ राशि के लोगों को काफ़ी शुभ साबित होगा, क्योंकि शनि आपकी गोचर कुंडली में केंद्र त्रिकोण, राजयोग और सस राजयोग बनाकर बैठे हैं। इसलिए इस समय धन की आवक बनी रहेगी, साथ ही कारोबार में सफलता के योग बनेंगे। नए समझौते पर डील पक्की हो सकती है और आर्थिक मोर्चे मोर्चे पर लाभ की संभावनाएँ बढ़ेंगी। साथ ही इस समय किस्मत का भी पूरा साथ मिलेगा। रुके हुए कार्य पूरे होते हुए दिखाई देंगे और परिवार में आपसी रिश्ते अच्छे होंगे। छात्रों के लिए भी यह समय बेहद अनुकूल होगा। यहाँ शनि आपके दसम भाव में है और दसम भाव में स्थित होकर आपके चतुर्थ भाव पर दृष्टि डाल रहा है। तो ऐसे में वाहन सुख की प्राप्ति होगी, प्रॉपर्टी में किया गया निवेश अच्छा लाभ देने वाला होगा, परिवार में सुख शांति बनी होगी। साथ ही करियर में चार चाँद लगेंगे, व्यापार में, व्यवसाय में अच्छी उन्नति देखने को मिलेगी। समय काफ़ी अनुकूल साबित होगा। दूसरी राशि है मिथुन राशि। आप लोगों के लिए ग्रहों का महासंयोग लाभप्रद साबित होगा। इस समय किसी नए बिज़नेस को टेक ओवर करने के बारे में सोच सकते हैं या कोई नई डील इस दौरान आपके हाथ लग सकती है, जो फ्यूचर में अच्छा लाभ देने का कार्य करेगी। जो छात्र प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए यह समय शुभ साबित होगा। अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। साथ ही जो बाहर जाकर पढ़ाई करने का सपना देख रहे हैं, उनका सपना पूरा होगा। इस दौरान आप अच्छी सेविंग करने में भी कामयाब होंगे और भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा, क्योंकि शनि यहाँ आपके भाग्य भाव में है और तृतीय भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं। तो ऐसे में आपके पराक्रम में वृद्धि होगी। यात्राओं पर जाने के योग बनेंगे। भाई बहनों का पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। साथ ही धर्म कर्म के कार्यों में सहभागिता होगी। पिता का, गुरुजनों का आशीर्वाद प्राप्त होगा और आप अपने कार्य क्षेत्र में अच्छा करने में सक्षम होंगे। ऊर्जा का स्तर अच्छा होगा।
अपने कार्य के प्रति फोकस नज़र आएँगे और कर्म फलदाता शनिदेव आपके लिए धन के नए रास्ते खोलेंगे। गुरु, जो कि ज्ञान और धन के कारक हैं, इस दौरान आपके करियर में, व्यवसाय में, व्यापार में आपको आगे बढ़ने का मौका देंगे। कुछ नए अवसर आपको मिलेंगे तो समय काफ़ी अनुकूल साबित होगा। और तीसरी राशि है धनुराशि। धनुराशि के लोगों के लिए ग्रहों का महासंयोग आर्थिक दृष्टि से काफ़ी शुभ साबित होगा। इस दौरान यदि आप साझेदारी में कोई नया व्यापार, व्यवसाय या कोई नया स्टार्टअप करना चाह रहे हैं तो यह समय आपके लिए शानदार साबित होगा। आपके साहस में वृद्धि होगी, पराक्रम में वृद्धि होगी। पेशेवर जीवन में आप अपने विरोधियों पर, अपने शत्रुओं पर हावी होंगे, आप विजयी होंगे। कोई भी शत्रु आपके सामने नहीं टिक पाएगा। यदि आप कोई नई प्रॉपर्टी खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो उसमें भी आपको अच्छा फ़ायदा होगा। शनि यहाँ आपके तृतीय भाव में विराजमान है, जो आपके पराक्रम में वृद्धि करेंगे। परिवार में सुख शांति का माहौल होगा भाई बहनों का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। धर्म कर्म के कार्यों में आपकी रुचि होगी और नवम भाव पर दृष्टि होगी शनि की तो ऐसे में भाग्य का भी पूरा पूरा साथ मिलेगा। शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों को अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। गुरु आपके चतुर्थ भाव में विराजमान होंगे, जो कि ज्ञान और धन के कारक हैं तो परिवार में खुशियों का आगमन होगा। माता से प्रेम स्नेह प्राप्त होगा। वाहन सुख की प्राप्ति भी होगी। रियल एस्टेट में, टेक्निकल क्षेत्र में काम कर रहे लोगों को भी अच्छे लाभ प्राप्त होंगे। साथ ही यह समय आपके करियर में चार चाँद लगाने का कार्य करेगा। व्यापार व्यवसाय में अच्छी बढ़त देखने को मिलेगी। अटके हुए कार्य पूरे होंगे। नवरात्रों में माँ दुर्गा का आशीर्वाद आप पर प्राप्त होगा और माँ दुर्गा की आशीर्वाद से आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब।